हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे पेपर प्लेट थाली के बारे में। जो लोग नए हैं उनके लिए स्पेशल ये Video हम बना रहे हैं कि कुछ लोगों का ये परेशानी है कि हमारे पास कॉल आता है कि सर ये हमारा थाली जो है प्रॉपर तरीके से काटता नहीं। जैसे कि देखिए ये पन्नी निकल रहा है, ठीक है, ये पन्नी निकल रहा है तो ये सही से काटता नहीं है। कुछ लोगों का ये भी कहना होता है कि अगर इस तरफ से काटता है तो इस तरफ से नहीं काटता है, और अगर यहाँ से काटता है तो यहाँ से नहीं काटता है। तो इसके पीछे जो कारण है ये हम आपको बताते हैं कि ये क्यों होता है। इसका होने का कारण कुछ नहीं है, छोटा सा काम है, वो हम बताते हैं आपको अभी दो मिनट में। लेकिन कहने का मतलब ये है कि अगर यदि आप Video को देखते हैं तो प्लीज़ इसको लाइक कर दिया कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ही मेहनत कर रहे हैं। तो कम से कम हम अपना चार्ज तो नहीं आपसे मांगते हैं कुछ। अगर यदि आप किसी को बुलाते हैं, किसी मैकेनिक को बुलाते हैं, तो इसका सही करने का वो अपना चार्ज अपने हिसाब से जो भी होता है दो हज़ार चार हज़ार वो ले करके जाते हैं। तो हम आपको बिना कोई कुछ खर्च किए आपको हम बताते हैं, इतना मेहनत करते हैं, Video बनाते हैं, तो कम से कम हमारे Video को आप लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि ऐसा Video आपको हमेशा मिलता रहे। और इसको सही करने का कुछ नहीं है, बस सिंपल सा तरीका है जिसे कि आप सही कर सकते हैं। हर कोई परेशान होते हैं इस चीज़ को लेकर के। तो आइए हम चलते हैं मशीन के पास और फिर आपको दिखाते हैं कि आखिर ये होता क्यों है। देखिए दोस्तों, अगर यदि आपका वो चीज़ वैसे काटता है, एक जगह से काटता है, एक जगह से नहीं काटता है, तो उसका कारण कुछ नहीं है। उसका कारण एक ही हो सकता है जो हम आपको बताते हैं। जैसे कि ये अगर आपका मशीन स्प्रिंग पे है, इसमें स्प्रिंग लगा हुआ है, चारों में लगा होता है, तो ये चीज़ देखिए कि अगर यदि आपका ये जो साइज़ है ऐसे, अगर आप ऐसे उंगली से नाप सकते हैं तो ऐसे नाप लीजिए, या तो इंची टेप है तो आप उससे नाप लीजिए, और नाप के देखिए कि ये चारों जो है इसका चार स्प्रिंग, ये एक ये है, एक ये है, और एक इस तरफ में है, और एक इस तरफ में यहाँ कोने पे होता है। तो अगर यदि आपका ये चारों एक लेवल में है तब तो ठीक है, अगर नहीं है तो फिर वो नहीं काटेगा सही से। जैसे कि अगर यदि मान लीजिए आपका ये स्प्रिंग ऊंचा है थोड़ा और ये वाला नीचा है, तो आपको इधर से नहीं काटेगा, और इधर से काटेगा तो फिर उधर से नहीं काटेगा। तो कहीं ना कहीं जाके आपको दिक्कत यहीं से आती है, जो कि आप समझ नहीं पाते हैं और फिर आप परेशान होते हैं और मैकेनिक को बुलाते हैं। और अगर यदि आपके में ये प्रॉब्लम ना हो, अगर स्प्रिंग ना हो, तो भी हम सोल्यूशन आपको बताएंगे कि आखिर तो कैसे ठीक किया जाए। लेकिन अगर स्प्रिंग वाले मशीन हो तो जैसे देखिए हमारा ये वाला बिल्कुल टाइट है, ये हिलता डुलता नहीं है, और ये है जो कि ये देखिए ये लूज है, तो ये यहाँ से दिक्कत आएगी हमें, यहाँ से नहीं काटेगा क्योंकि ये लूज है, ये ज़्यादा ढीला पड़ रहा है और ये टाइट। इसके लिए सब कुछ ऐसे सेम सेम होना चाहिए, बराबर एक साइज। आप ऐसे भी नाप सकते हैं उंगली दे के कि अगर यहाँ हमारा ठीक है और यहाँ पे अगर ढीला हो रहा है तो समझिए कि ये वाला आपका हिस्सा डैमेज है, यहाँ पे आपको ठीक करना होगा। तो ये ठीक होने का यही एक है जिससे कि आपको ये ठीक हो जाएगा।
और अगर ये छोटी सी, अगर फिर भी ना समझ में आए, अगर आपका स्प्रिंग वाला नहीं है, बिना स्प्रिंग का है, तो आपको क्या करना है, ये जो आपका बेल्ट है, इस वाले बेल्ट को, ये लूज होने के कारण भी साफ से नहीं काटता है ये, क्योंकि ये लूज होता है तो प्रेशर नहीं बन पाता है। तो आप इस बेल्ट को क्या कीजिए कि इसको आप इसको बेल्ट को टाइट करके फिर चलाइए मशीन, फिर देखिए काटेगा, क्योंकि वो प्रेशर नहीं लेने की वजह से आप यहाँ से अगर दाब भी बिठाते हैं तो ये नीचे जा कर के बैठ जाता है, जाम हो जाता है मशीन। तो आप वहाँ से बेल्ट को टाइट कर लीजिए, फिर देखिए चला के फिर सही है, कोई दिक्कत नहीं, फिर सही आपका पीस भी निकलेगा और आप परेशान भी कम होंगे। फिर किसी मैकेनिक को भी बुलाने की जरूरत नहीं पड़ेगा और अपने आप में खुद ही आप मैकेनिक बन जाएंगे।